True Share Bazaar में आपका दिल से बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों tatva chintan Pharma के Q3 रिजल्ट आ चुके हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं 31 दिसंबर 2021 में tatva chintan Pharma को 1046 मिलियन का रेवेन्यू जनरेट हुआ है, मीन्स 104 करोड़ का इनको रेवेन्यू जनरेट हुआ है। और अगर प्रॉफिट की बात करें तो 228 मिलियन मतलब 22 करोड़ का इनको नेट प्रॉफिट जनरेट हुआ है। अगर प्रीवियस क्वार्टर सितंबर 2021 से कंपेयर करेंगे दोस्तों तो इनके रेवेन्यू में और नेट प्रॉफिट में दोनों में गिरावट आई है। आप देख सकते हैं इनको प्रीवियस सितंबर 2021 के क्वार्टर में 123 करोड़ की रेवेन्यू जनरेट हुए थे और वहीं नेट प्रॉफिट आप देखें तो 32 करोड़ के इनको नेट प्रॉफिट जनरेट हुआ है। तो दोस्तों 123 करोड़ से इनका जो है इस क्वार्टर में 104 करोड़ रेवेन्यू जनरेट हुआ है, जो डाउनफॉल है। उसके बाद इनके जो 32 करोड़ के प्रॉफिट थे प्रीवियस क्वार्टर में और इस बार 22 करोड़ हुआ है, तो काफ़ी बड़ी गिरावट आई है इनके रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट में। और अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर दोस्तों आप कंपेयर करेंगे तो इनके रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट में काफ़ी जंप है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। आप देख सकते हैं इनका 31 दिसंबर 2020 में 801 मिलियन मतलब 80 करोड़ का इनका रेवेन्यू जनरेट हुआ था और वहीं इनको जो नेट प्रॉफिट था वो 20 करोड़ हुआ था। आप देख सकते हैं इनका प्रीवियस ईयर का 20 करोड़ का नेट प्रॉफिट बढ़कर 22 करोड़ हो चुका है। और वहीं अगर अर्निंग पर शेयर की बात करेंगे दोस्तों तो सितंबर 2021 में इनका 15.02 का अर्निंग पर शेयर था, जो कि गिरकर 10.29 रुपीज़ रह चुका है। और अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे दोस्तों तो माइनर सा चेंजेस है। 10.39 रुपीज़ का इनका अर्निंग पर शेयर था प्रीवियस ईयर में, जो अब 10.29 रुपीज़ है। माइनर मतलब 10 पैसे का इनका अर्निंग पर शेयर के अंदर डिफरेंट है। ओवरऑल देखा जाए दोस्तों तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफ़ी ज़बरदस्त से इनका रिजल्ट है। ओवरऑल रिजल्ट तो बेहतर है दोस्तों। अब देखना यह है कि मार्केट कैसा रिएक्ट करता है नेक्स्ट वर्किंग डे में। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और इसी तरह जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।